Welcome back to your channel Tripitaka. तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं मूर्तिकला, जो कि सिंधु सभ्यता के मूर्तिकला के बारे में ही हम बात करेंगे। ये जो हम लोग सीरीज़ देख रहे हैं, ये हम लोग जो है art and culture यानी कला एवं संस्कृति का देख रहे हैं, ठीक है। तो इस सीरीज़ से ये ऐसे तो ये विजन का नोट्स है, तो हम इसमें अच्छे से अपने तरफ से भी समझाने का कोशिश करेंगे। और इस नोट से आपको क्या फ़ायदा होगा, तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो आपको फ़ायदा यहाँ पे देखने को मिलेगा वो यही मिलेगा कि आपको बड़े ही आसानी से लिखने का जो शैली होता है वो समझ में आ जाएगा। अच्छा, ये कला एवं संस्कृति कौन-कौन से जगह पे पूछा जाएगा, तो यूपीएससी पूछता है इसको, इसके इसके अलावा और कौन पूछता है, तो uppcs पूछता है इसको, और कौन पूछता है तो आपका जो है bpsc नया पे जो है ये पूछना शुरू कर दिया है, वो भी हार्ड वाला। ऐसा नहीं कि bpsc पहले art and culture से नहीं पूछता था, बट फिक्स होता था, और सिक्सटी नाइन से अपना मेथड ये चेंज कर चुका है। ये कहीं से भी पूछ दे रहा है, ईस्टर्न केव्स क्या है तो ईस्टर्न ये कहाँ है, ईस्टर्न इंडिया में क्या है, इस तरीके से पूछ रहा है, फिक्स नहीं पूछ रहा है कि यही तीन में से कोई एक आएगा, ठीक है। इसके अलावा bpsc सिक्सटी नाइन्थ का अगर आप लोग प्री का देखें, सिक्सटी एट्थ bpsc का आप लोग क्वेश्चन मेंस का देखें, या फिर आप सिक्सटी नाइन्थ का प्री देखें, तो उसमें भी art and culture से कुछ क्वेश्चन उठाया गया है, ठीक है। तो जैसे सुजनी कला के बारे में पूछा है, तो ये सब चीज़ जो है अब चेंजेस देखने को मिल रहा है। तो तीन तीन एग्ज़ाम जो है उसमें ये चीज़ आता है, और ये तीनों ही एग्ज़ाम जो है वो सारे के सारे जो है ए लेवल के जो है एग्ज़ाम हैं। तो अब हम लोग शुरू करते हैं और हम लोग ध्यान से देखने का कोशिश करते हैं। चलिए देखते हैं। तो कह रहा है आपसे कि मूर्तिकला, ये जो मूर्तिकला है ये आखिर मूर्तिकला का मतलब क्या होता है, तो हम जो मूर्ति बनाते हैं ना, तो उसी को हम मूर्तिकला कहते हैं। तो ये कला क्या है, कला क्या है, तो देखिए कला यानी कि आर्ट, कला यानी कि आर्ट। आर्ट क्या होता है, तो जब हम अपने भावनाओं को दर्शाते हैं, ठीक है। देखिए भावना क्या है, भाववाचक संज्ञा क्या होता है, उसको क्या हम फील कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। तो क्या हम छू सकते हैं, क्या हम देख सकते हैं? नहीं, वो टेंजिबल नहीं है, यानी हम उसको टच तो नहीं कर सकते हैं ना, हम उसको टच नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो टेंजिबल नहीं है। मगर इसके साथ साथ अगर हम ये कहें कि अगर वो टेंजिबल नहीं है तो हम लोग को यहाँ पे हमारी भावनाएं दिखाने के लिए, क्योंकि भावनाओं को फील किया जा सकता है, मगर अगर दिखाना चाहे ना तो हम उसको किस किस के चीज़ों के मदद से दिखा सकते हैं, तो हम मूर्ति बना करके दिखा सकते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं, तो हम जो है उसको म्यूज़िक के मदद से दिखा सकते हैं। जैसे कि कोई मान के चलिए हम दुखी हैं किसी से और हम उसको एक सैड सॉन्ग सुना दें, तो उससे हम उसको जो है बता सकते हैं कि भाई देखो हम तुमसे बहुत ही नाराज़ चल रहे हैं, है या नहीं है ऐसा बात। तो ये सब चीज़ हम कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद और हम क्या कर सकते हैं, डांस फॉर्म। अगर हम खुश हैं तो हम कोई पार्टी सॉन्ग पे जो है डांस कर सकते हैं, अगर हम दुखी हैं तो कुछ कुछ थोड़ा सा रोंदू वाले सॉन्ग को हम सुन सकते हैं, उस पर डांस कर सकते हैं। तो ये चीज़ है। तो जो आर्ट का मतलब क्या होता है, कला का मतलब क्या होता है, जब हम अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस करते हैं। मतलब अगर हम आपसे ये कहें कि बाबू, मतलब एस्पिरेंट्स आप लोग क्या कीजिए, आप लोग लिखिए कि कला क्या है, तो आप ये कहेंगे कि भावनाओं की भावनाओं की अभिव्यक्ति को, ठीक है, भावनाओं की अभिव्यक्ति को क्या कहते हैं, कला कहते हैं। अच्छा, मेरे हिंदी पे मत जाइएगा, गलत लिखते हैं हम बहुत ज़्यादा, ठीक है, मगर बात यही है कि भावनाओं की अभिव्यक्ति को हम क्या कहते हैं, कला कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, अगर इंग्लिश मीडियम समझें तो अभिव्यक्ति मतलब होता है एक्सप्रेशन, हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी भी है आर्टिकल 19 में, ठीक है। और एक्सप्रेशन किसका, इमोशन का, भावना का। तो जब हम भावनाओं की अभिव्यक्ति करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम ये वो कोई भी चीज़, चाहे वो कोई भी माध्यम हो, अगर हम उससे भावनाओं की अभिव्यक्ति करते हैं तो इसका यही मतलब है कि वो क्या है, वो एक कला है, ठीक है। चाहे वो म्यूजिक हो, वो भी एक कला है, क्योंकि उससे भी हम अंदर के इमोशन को ही दर्शाते हैं। डांस से भी हम अंदर के इमोशन को दर्शाते हैं, एक्टिंग से भी हम अंदर के इमोशन को दर्शाते हैं, पेंटिंग से भी हम अंदर के इमोशन को ही तो दर्शाते हैं, स्कल्पचर से भी हम अंदर के इमोशन को ही दर्शाते हैं। अब अगर हम आपसे बात करें तो बताइए कि कल्चर क्या है, है ना। तो बताइए कल्चर क्या है, संस्कृति क्या है, है ना। संस्कृति जीने की शैली है, ठीक है। संस्कृति जो है वो जीवन को जीने की शैली है, उसे ही हम संस्कृति कहते हैं। Culture is way of living life. इसका मतलब तो देखिए, कल्चर जीने की शैली है, तो हर किसी के जीने का शैली अलग-अलग होता है। हर, सॉरी एक सेकेंड रुक जाइए। हर किसी के जीने का जो शैली होता है ना, वो अलग-अलग होता है। मान के चलिए किसी हिंदू परिवार में जन्म लिए बच्चे का जो जीने का शैली होगा वो अलग होगा, किसी मुस्लिम परिवार में जन्म लिए बच्चे के जीने का शैली अलग होगा। जीने का शैली, शैली क्या होता है, रहन सहन, खान पान, ये सब चीज़, उसी को तो हम जीवन जीने की शैली कहते हैं। बोलचाल, उठना बैठना, ठीक है। तो वो क्या है, वो संस्कृति है हमारी। जबकि हम अपने भावनाओं की अभिव्यक्ति जो करते हैं तो उसे हम कला कहते हैं। तो मूर्ति बना करके हम क्या करना चाहते हैं, अपने भावनाओं को अभिव्यक्त करना चाहते हैं, उसको एक्सप्रेस करना चाहते हैं, तो इसीलिए ये मूर्ति कला है, ठीक है। तो ये तो आपका क्लियर है, ये एक अच्छा खासा एक चीज़ था कि artandculture होता क्या है। मगर अब हम बात करते हैं कि जो मूर्ति कला है वो कितने तरीके का है, मतलब कितने तरीके का चीज़ जो है आप बनाए हैं यहाँ पे, है ना।
ये बात आता है कि नहीं आता है कि मूर्ति कला तो ठीक है, बट हम लोग कितने तरीके का चीज़ बनाए हैं। तो देखिए जो हड़प्पन पीरियड है ना, तो वहाँ पे तीन चीज़ों से जो है मूर्तियाँ बनाई जाती थी। एक तो पत्थर से, ठीक है, दूसरा धातु से और तीसरा मिट्टी से, ठीक है। पत्थर से, धातु से, धातु माने क्या होता है, मेटल, ठीक है। अब ये मेटल क्या होता है, तो एलिमेंट जो होता है पीरियोडिक टेबल में, तो उसी में मेटल, नॉन मेटल ये सब होते हैं, ठीक है। जैसे सोडियम हो गया और भी बाकी गोल्ड भी, ये सब सब मेटल है, तो ये है। और मिट्टी से, अच्छा मिट्टी में भी दो तरीके का मिट्टी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हड़प्पाई लोग जो थे, हड़प्पा सभ्यता के लोग, वो लोग मिट्टी दो तरीके का यूज करते थे। एक तो पक्का वाला मिट्टी और दूस-, दूसरा जो है कच्ची मिट्टी। क्योंकि अगर आप देखें तो मिस्र के लोग तो केवल कच्ची मिट्टी का ही यूज किए हैं अपना घर बनाने के लिए भी, मतलब धूप में सुखा करके जो मिट्टी हो यूज करते थे वही करते थे। जबकि हम लोग जो हड़प्पा के जो लोग थे हमारे भारत के, और मतलब भारत उपमहाद्वीप के, भारतीय उपमहाद्वीप के, तो उन लोगों ने मिट्टी को आग में पका के तब उसका यूज किया है, तो वो पकी हुई मिट्टी थी, ठीक है ना। तो ये चीज़ है। तो मिट्टी में भी दो तरीके का मिट्टी का मूर्ति, एक तो पकी हुई मिट्टी की मूर्ति और दूसरा कच्ची मिट्टी की मूर्ति। तो जो कच्ची मिट्टी की मूर्तियां थी, क्या वो आज भी बची हुई होंगी क्या? जाहिर सा बात है कि नहीं होंगी, ठीक है। मगर वही अगर हम आपसे ये कहें कि जो पकी हुई मूर्तियाँ, पकी हुई मिट्टी की जो मूर्ति थी, तो वो लोग कुछ देखने को मिली हैं, ठीक है। तो पकी हुई मिट्टी की मूर्तियाँ देखने को मिली हैं। तो जो मिट्टी पका करके अगर मूर्ति बनाया जाता था तो हम उसे क्या कहते हैं, उसे टेराकोटा कहा जाता था। देखिए उसे क्या कहा जाता था, टेराकोटा कहा जाता था, ठीक है। टेराकोटा की मूर्ति यानी पकी हुई मिट्टी से निर्मित मूर्ति को हम क्या कहते हैं, टेराकोटा की मूर्ति। तो अब आप बताइए कि टोटल आप कितने तरीके से मूर्ति बना रहे हैं, तो आप टोटल तीन तरीके से जो है मूर्ति को बना रहे हैं। एक तो पत्थर से, उसके अलावा और किस चीज़ से, तो उसके अलावा आप बना रहे हैं धातु से यानी मेटल से, और तीसरा मिट्टी। मिट्टी में भी दो तरीके से, कच्ची मिट्टी और पकी हुई मिट्टी। और पकी हुई मिट्टी को क्या कहते हैं, तो टेराकोटा कहते हैं। क्लियर है? अब आते हैं आगे। एक चीज कहता है, शुरू में ही हम लोग देखें कि जो आपका सभ्यता है हड़प्पन सभ्यता, तो वो अपने तक, उन्नत तकनीकी के लिए जाना जाता है, है ना। हमने शुरू में ही देखा कि यह एक नगरीय सभ्यता है और इसको नगरीय सभ्यता कौन बनाया है, तो यहाँ के लोग हैं, यहाँ के लोग हैं, यहाँ का जो कौशल है, यहाँ की जो उन्नत तकनीक है, वही सब जो है इस सभ्यता को नगरीय सभ्यता बनाया है, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो आपको देखना ये है कि यहाँ की जो मूर्तियाँ हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो यहाँ की मूर्तियाँ हैं ना, वो यहाँ के तत्कालीन तकनीकी प्रगति की परिचायक हैं। मतलब मतलब उस समय उस कंटेम्प्रेरी एरा में इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस था, ये हम कैसे जानते हैं? यहाँ के मूर्तियों को देख करके हमें ये पता चलता है। और केवल मूर्तियों को ही देख करके नहीं, सबसे ज़्यादा तो इसका टाउन प्लानिंग देख करके हम लोग जो है आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि कितना एडवांस इन लोगों का जो है टेक्नोलॉजी था, कितना एडवांस माइंडसेट के ये लोग थे। अब हम लोग आगे चलते हैं और बात करते हैं। तो देखिएगा, कह रहा है कि अब पत्थरों की मूर्तियों के बारे में अब बात करना है, ठीक है। तो ध्यान से सुनते हैं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अगर चाहे आप पत्थर की मूर्ति बनाएं या फिर आप किस चीज़ की बनाएं, मिट्टी की बनाएं या धातु की बनाएं, जिस भी चीज़ की बनाएं, दो तरीके का मूर्ति देखने को मिलेगा, व्यक्ति की और पशुओं की, ठीक है, व्यक्ति की और पशुओं की, और एक तीसरा मूर्ति दिखेगा सामान का, है ना। यही तीन चीज़ ना हम लोग बना सकते हैं। या तो इंसान का मूर्ति बना देंगे, या किसी जानवर का मूर्ति बना देंगे, या जो हम सामान अपने घर पे यूज करते हैं, कुकर कढ़ाई कुछ भी, तो हम उसका मूर्ति बना देंगे, कोई खिलौना होगा तो उसका मूर्ति बना देंगे, गाड़ी हो या जो भी हो, ठीक है। तो यही तीन तरीके का मूर्ति जो है देखने को मिलता है। तो अब हम बात करते हैं कि आखिर प्रस्तर मूर्तियां जो हैं, अच्छा अगर आपसे कोई पूछेगा पत्थर का मूर्ति था तो कितने तरीके का था, तो आप कहेंगे कि देखिए एक तो ये हो सकता है कि इंसान का बना हो, दूसरा जानवर का बना हो, तीसरा कुछ सामान का भी बनाया जा सकता है मूर्ति, ठीक है। तो अब चलते हैं, शुरू करते हैं, देखते हैं आगे। कह रहा है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से प्राप्त प्रस्तर मूर्तियां त्रिविमीय हैं। त्रिविमीय मतलब समझते हैं थ्री डायमेंशन, माने जिसके पास जो है, जो एक कागज पे नहीं बनाया जा सकता हो, ठीक है। जैसे देखिए हम लोग पेंटिंग जो बनाते हैं, चित्रकला, वो द्विमीय होता है। द्विमीय मतलब जैसे ये जो जो आप लिखा हुआ देख रहे हैं कॉपी पे, तो ये द्विमीय है, ठीक है। पेंटिंग द्विमीय होता है, ठीक है, उसको मतलब, और मूर्ति जो होता है ना उसको आप, वो त्रिविमीय होता है। त्रिविमीय कैसा चीज़ है ये समझिए, जो तीनों डायमेंशन में हो। तीनों डायमेंशन माने जिसके पास लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब चीज़ हो, जिसको उठा करके यहाँ से वहाँ रखा जा सके, इस तरीके का आप एक तरीके से समझ लीजिए। टू डी क्या होता है, तो एक कागज़ जैसा, जिसके पास अपना लंबाई हो और जिसके पास अपना चौड़ाई हो, ठीक है, बट ऊंचाई उसके पास नहीं होगा, ठीक है। तो ये हिसाब किताब है आपका। तो जो मूर्ति होता है, देखिए पेंटिंग, आप भगवान जी का एक पेंटिंग बना लिए, ठीक है, तो वो जो पेंटिंग है ना वो टू डी है, ठीक है। जबकि वही अगर आप भगवान जी का एक मूर्ति अपने घर पे लाए हैं तो वो मूर्ति जो है ना वो थ्री डी है, उसी को त्रिविमीय कहते हैं। अब आपका शायद क्लियर हो गया होगा। तो मूर्तियां भी दो तरीके की होती हैं, एक तो आसन होती है और दूसरी स्थानक होती हैं, ठीक है। आसन, तो आसन का मतलब ही होता है बैठा हुआ, बोलते हैं ना ये वाला आसन वो वाला आसन, या जब घर पे पूजा होता है तो बोलते हैं पंडित जी के लिए आसन लगा दो, तो ये चीज़ है। आसन मतलब ही होता है बैठना, ठीक है, और स्थानक यानी खड़ी मुद्रा। तो मूर्तियां की जो मूर्तियां होती हैं उनकी कितनी मुद्राएं हैं, तो एक तो आसन मुद्रा में होती है मूर्तियां और दूसरी स्थानक मुद्रा में होती हैं। एक बात ध्यान दीजिए, यहाँ पे यूपीएससी पूछ सकता है, bpsc पूछ सकता है, uppcs पूछ सकता है कि मूर्तियां कितने जो है मुद्राओं में देखने को मिलती हैं, तो हम कहेंगे कि दो मुद्राओं में देखने को मिलती हैं, आसन तथा स्थानक। ठीक है, या आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि स्थानक क्या है, तो यह एक मुद्रा है, है ना, माने जो मतलब खड़ा हुआ मूर्ति है तो उसको हम कहते हैं कि ये स्थानक मुद्रा में है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं हम लोग। तो प्रस्तर मूर्तियां में जैसा कि हम लोग बात किए थे कि यहाँ पे जो है तीन तरीके का चीज, व्यक्ति, पशु और सामान। तो उसी में हम बात करेंगे अब पशुओं की, सॉरी पुरुषों की जो है, यानी बेसिकली व्यक्ति की, व्यक्ति की आकृतियों के बारे में। तो एक रेड सैंड स्टोन का बनाया हुआ क्या है, प्रतिमा है, रेड सैंड स्टोन का बनाया हुआ प्रतिमा है। और ये प्रतिमा जो है ये धड़ का है। ये धड़ क्या होता है, धड़ का मतलब है कि ये प्रतिमा जो है वो उसका मतलब मुंडी नहीं है, एक इंसान है, किसी व्यक्ति का, किसी पुरुष का, मेल का एक जो है मूर्ति है जिसमें उसका मुंडी गायब है और उसका केवल क्या है, मुंडी के नीचे का हिस्सा है, हम उसे ही धड़ कहते हैं। ठीक है, दूसरा एक और हम लोगों को जो है दो पत्थर की एक मूर्ति कैसी है, तो पत्थर के उस मूर्ति में उस पत्थर के इंसान का मुंह ही नहीं है, केवल और केवल क्या है, केवल और केवल धड़ है। ठीक है, माने नीचे का हिस्सा है, मुंह काट के बाकी सारा हिस्सा है और वो पूरा पत्थर का है। ठीक है, तो दुर्योधन हो गया है वो एक तरीके से समझिए। तो आगे समझते हैं। दूसरा जो हम लोग देखते हैं तो वो, अच्छा कौन सा पत्थर, ये भी ध्यान रखना है, डीप स्टडी बहुत जरूरी है। कौन से पत्थर का धर है, तो लाल बलुआ पत्थर का धर है, मतलब नीचे का पूरा पोर्शन जो है वो लाल बंदर की तरह दिख रहा है, है ना। नीचे का जो आपका मतलब गर्दन के नीचे से लेकर के पैर तक का जो पोर्शन है वो लाल कलर का है। ठीक है, और मुंडी गायब है। वही अगर हम बात करें कि दूसरा जो हम लोगों को मिला है तो वो दाढ़ी युक्त आवक्ष मिला है, दाढ़ी युक्त आवक्ष मिला है जो कि सेल खड़ी का है। ठीक है, दाढ़ी युक्त आवक्ष का मतलब होता है, आवक्ष का मतलब जो चेस्ट एरिया है उसी के उसी के बारे में बात कर रहा है, चेस्ट के बारे में, उसको हम लोग आवक्ष बोलते हैं। तो दाढ़ी युक्त है, तो ज़्यादातर जो है लड़कों के जो लड़कों का जो चेस्ट एरिया होता है, जो छाती होती है, तो उस पर क्या होता है, बाल होता है, तो वही ये दाढ़ी युक्त आवक्ष है। ठीक है, एक बार आप लोग आवक्ष को सर्च कर लीजिएगा, वक्ष शायद से उसी को बोलते हैं, क्या है, छाती को। ठीक है, और इसके बारे में अगर हम बात करें तो सेल खड़ी मतलब ये दाढ़ी युक्त आवक्ष जो प्रतिमा है ये किस चीज की बनी हुई है, ये सेल खड़ी की बनी हुई है। सेल खड़ी क्या है, तो ये एक सॉफ्ट स्टोन होता है, व्हाइट कलर का होता है ये स्टोन। ठीक है, उजले रंग का होता है ये स्टोन और ये सॉफ्ट होता है, सेल खड़ी, इसको इंग्लिश में स्टीयाटाइट कहते हैं। ठीक है, स्टीयाटाइट। अब चलते हैं आगे।
कह रहा है कि एक और चीज़ हम लोगों को मिला है, और वो क्या है, तो वो भी इसी सॉफ्ट सॉफ्ट स्टोन का बना हुआ है, सेल खड़ी का बना हुआ है, जो कि एक मूर्ति है और वो पारदर्शी वस्त्र पहने हुए है। पारदर्शी मतलब ट्रांसपेरेंट है। जैसे अगर आप आ, कोई गाना वाना हो और उसमें लड़की भींग भींगी हुई लड़की हो, वाइट कलर का कपड़ा पहने, तो पारदर्शी उसका जो है ट्रांसपेरेंट यानी अंदर का जो भी चीज़ है वो सब बाहर दिखाई देगा, जो जो भी चीज़ें हैं वो बाहर दिखाई देगा, ठीक है। तो ये सब फिल्म विल्म बनाने के लिए ऐसा कपड़ा पहनाया जाता है, ठीक है। तो उस तरीके का जो है पारदर्शी वस्त्र, ट्रांसपेरेंट कपड़ा पहना करके मैंने उस तरीके का मूर्ति है। और ये कौन से चीज़ से बना हुआ है, तो ये भी पत्थर से बना हुआ है। कौन सा पत्थर? सेल खड़ी का पत्थर, ठीक है। अब इसके अतिरिक्त हम लोग बात कर लेते हैं कि और यहाँ पे क्या-क्या देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिएगा, एक सेकेंड रुकिए, इसको थोड़ा सा हम इधर कर लें। हम्म। इसके अतिरिक्त प्रस्तर की बनी हुई पशु की भी मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। तो ये तो हम लोग पहले ही देखे कि यहाँ पे पशुओं की मूर्तियां जो हैं वो देखने को मिलती हैं, है ना। तो देखिएगा कि एक चीज क्या है जो कि बहुत खास है यहाँ पे, जो कि पत्थर से ही बना हुआ है, क्योंकि अभी हम लोग केवल और केवल प्रस्तर मूर्तियों के ही बारे में देख रहे हैं। तो ये जो चीज है ये चूने पत्थर की बनी हुई है। चूने पत्थर माने जो लाइम स्टोन होता है उसके बारे में ये बात कर रहा है, ठीक है। तो चूना पत्थर का है ये, और ये इसका खासियत क्या है ना, ये कंपोजिट है, माने एक कंपोजिट स्कल्पचर है, एक संयुक्त मूर्ति है जिसमें कि भेड़ और हाथी का पोर्शन है, माने भेड़ का भी है और हाथी का है। बेसिकली आप समझिए ये पूरा का पूरा भेड़ है, ठीक है। ये जो फिगर है ना ये पूरा का पूरा भेड़ है, इसका पैर हाथ सब चीज भेड़ का है, मुंह भी भेड़ का है, बट इसमें एक झूठ मूठ का सूंड लगा दिया है, ठीक है। सब भेड़ का है बट एक सूंड डाल दिया है और इस वजह से ये भेड़ और हाथी का मिक्सचर हो गया है। तो ऐसा भी एक जो है मूर्ति देखने को मिलता है। अब देखिए जितने भी हम लोग मूर्ति के बारे में पढ़े, जितने भी प्रस्तर मूर्तियों के बारे में अभी हमने देखा, तो वे जितने भी थे सारा का सारा पथरीला मूर्ति का जो हाथ और गर्दन के पास, मतलब जैसे हम ये मूर्ति बना दिए, ठीक है, ये मूर्ति बना दिए, ये इसका हाथ हो गया, नीचे पैर हो गया, ये मुंडी हो गया, ठीक है। तो ये पत्थर का जितना भी मूर्ति हम लोग बनाए हैं ना, तो उन सब के गर्दन के पास खोखला है और हाथ यानी कंधा के पास खोखला है, और अगर पैर भी जोड़ा गया होगा तो इधर भी खोखला देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पे छेद है। तो इससे पता चलता है कि ये जितनी भी मूर्तियां हैं ये सब अलग-अलग बनी थी, यानी इतना दूर का पोर्शन पहले बना लिए, टांग अलग से बना लिए दो ठो, हाथ दो ठो अलग से बना लिए और मुंडी एक अलग से बना लिए। और ये जो आपका पेट वाला जो पोर्शन है इतने दूर का, गर्दन से नीचे और पेट तक का, इसको अलग से बना के इसमें यहाँ पे छेद, यहाँ पे छेद, इधर दोनों छेद और एक मुंडी के लिए छेद, और ये तीन छेद, ये सारा छेद बना करके और उसके बाद क्या किया गया है, इस सब में छेद था, ठीक है, कंधे के पास, गर्दन के पास, और मुंडी जो साइड में बनाए थे ना उसको यहाँ पे लाके फिट कर देंगे इस छेद में। ये जो हाथ था इसको यहाँ पे फिट कर देंगे, इधर वाले हाथ को इधर फिट कर देंगे और ये पैर दोनों यहाँ फिट कर देंगे। तो ये पत्थर की मूर्तियों को कैसे बनाया गया है, तो पहले इनको अलग-अलग बनाया गया है और उसके बाद इनको फिट किया गया है। ऐसा कैसे पता चल रहा है, तो ऐसा हमें पता चला है कि जितने भी पत्थर की मूर्तियां मिली हैं हड़प्पा में, उनमें गर्दन, सॉरी सारे पत्थर पत्थर की मूर्तियों में ऐसा नहीं है, बट ज़्यादातर पत्थर के मूर्तियों में क्या मिला है कि छेद है उनके गर्दन के पास और कंधे के पास। यानी पहले इतना दूर का मटेरियल तैयार कर लिए, यहाँ छेद बना लिए गर्दन रखने के लिए, इधर खोखला छोड़ दिए ताकि इसमें घुसा के हाथ फिट कर दें, और अलग से जो है हाथ और मुंडी बनाए और पैर बनाए, ठीक है। तो इस तरीके से जो है उस जमाने में पत्थर की मूर्तियों का निर्माण किया जाता था। तो आज जो हम लोग देखे हैं वो है प्रस्तर मूर्तियाँ। इसके बाद जो हम लोग देखेंगे वो आपका क्या होगा, धातु की मूर्तियाँ, ठीक है। तो वो क्या होगा आपका, एक सेकेंड रुकिएगा, हाँ, तो वो धातु की मूर्तियाँ होंगी, ठीक है। और आपका एक मृण मूर्तियाँ, मृण मूर्तियाँ में और एक चीज मुहर, सील, सील पे भी हम लोगों ने देखा है पशुपति शिव का जो मूर्ति है वो सील पे एक, एक अब सील क्या होता है तो वो भी छोटा पत्थर वत्थर ही होता है, पत्थर का टुकड़ा हो सकता है, किसी धातु का टुकड़ा हो सकता है, तो वो भी सेम ही चीज है, मुहर उसी को कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका पत्थर का मूर्ति कंप्लीट होता है, जिसमें कि हमने क्या क्या देखा, तो हमने देखा कि यहाँ पे तीन तरीके का चीज देखने को मिल सकता है किसी भी मूर्ति में, व्यक्ति का देखने को मिल सकता है, इसके अलावा सामान देखने को मिल सकता है, पशु की मूर्तियां देखने को मिल सकती हैं। तो व्यक्ति में हम लोगों ने तीन तरीके का चीज देखा। एक हम क्या देखे, एक तो देखे कि एक इंसान था जिसके पास पूरा नीचे का तो पोर्शन था बट उसका मुंडी गायब था, और ये कौन से सैंड का मतलब कौन से पत्थर का बना हुआ था, तो लाल बलुआ पत्थर का बना हुआ था। दूसरा हम लोग क्या देखे, तो दूसरा हम लोग देखे कि एक आवक्ष यानी कि जो चेस्ट एरिया होता है वो था जिसपे कि पूरा जो है बाल था छाती पे, और वो इससे पता चलता है कि वो किसी पुरुष का छाती रहा होगा। और उस वो कौन से चीज़ का बना हुआ था, तो वो स्टीयटाइट का बना हुआ था, माने एक सॉफ्ट स्टोन जो कि वाइट कलर का होता है जिसे हम हिंदी में सेल खरी कहते हैं, उसी का बना हुआ था। इसके अलावा हमने देखा कि स्टीयटाइट का ही एक और फिगर बना हुआ था जो इसमें कि क्या था, तो ट्रांसपेरेंट था, ठीक है। वो कैसा था, ट्रांसपेरेंट था, पारदर्शी था, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो ये तीन तरीके का तो इंसान का हमको पत्थर का सामान मतलब मूर्ति मिला, एक स्टीयटाइट का दो ठो और एक ठो लाल बलुआ पत्थर का। मगर अगर वही हम बात करें कि क्या पशुओं का भी कुछ मिला है, तो हाँ पशुओं का मिला है, और वो क्या है, तो वो है भेड़ और हाथी का कंपोजिट स्कल्पचर, जिसमें कि पूरा पूरा चीज़ भेड़ का ही है बट एक सूंड लगा करके उसको थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया है, मतलब उसमें हाथी दिखाने का कोशिश किया गया है, ठीक है। तो यहीं पे अब इस वीडियो को हम ख़त्म करते हैं। आज जो है आप लोगों का प्रस्तर मूर्तियाँ स्कल्पचर वाले में कंप्लीट होता है। अब अगले वीडियो में, क्योंकि लंबा वीडियो बना नहीं सकते हैं, अपलोड करने में बहुत दिक्कत होता है अगर पचास मिनट का वीडियो चला जाता है तो, ठीक है। तो आज आप लोगों का प्रस्तर मूर्तियाँ छोड़ते हैं, इसके बाद धातु मूर्तियों को समझेंगे, उसमें हम लोग लॉस्ट वैक्स टेक्निक के बारे में समझेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका आगे इसी तरीके से art and culture का जो पोर्शन है हम छोटे-छोटे पार्ट में कंप्लीट कराते चले जाएंगे। चलिए, thank you. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, थोड़ा चैनल वैनल को प्रमोट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा खुद और अपने दोस्तों पे भी भेज दीजिएगा। चलिए, thank you.